नमस्कार एवरीवन, मैं विजय आपका Hotel Management Guru स्वागत कर रहा हूं आपके अपने चैनल में एक नए वीडियो के साथ। आज का जो टॉपिक मैं आपके लिए लेके आया हूं, ये topic food and beverage service department से रिलेटेड है, जहां पे हम जानेंगे कि what is the difference between a la carte and buffet. ये दोनों टर्म्स आपने सुनी होंगी, पढ़ी होंगी, बट कहीं ना कहीं हो सकता है आपको इनके डिफरेंसेस के बारे में ज्यादा पॉइंट्स ना पता हो। तो आज इस वीडियो के थ्रू हम 10 पॉइंट्स जानेंगे डिफरेंसेस के कि अला कार्ट और buffet के बीच में क्या अंतर होता है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। पहला पैरामीटर यहाँ पे प्राइसिंग का रहेगा, जहां पे हम बात करेंगे कि प्राइसिंग दोनों में से किसकी ज्यादा होती है, किसकी कम है। सेकंड नंबर पे हम वैरायटी की बात करेंगे, जो डिशेस की वैरायटी है वो किसमें ज्यादा होती है। नंबर तीन पे हम जानेंगे पोर्शन कंट्रोल, कि फूड का जो साइज है, पोर्शन साइज है, वो किसमें ज्यादा होता है और किसमें कम। फोर्थ पॉइंट में सर्विस स्टाइल, साथ में फिफ्थ पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे प्रेजेंटेशन, जो फूड की प्रेजेंटेशन है वो किसमें ज्यादा देनी होती है हमें। सिक्स पॉइंट में हम जानेंगे DiningExperience गेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। सेवंथ में हम जानेंगे दोनों के अला कार्ट और buffet की कॉस्ट एफिशिएंसी कितनी होती है। एट्थ पॉइंट में हम जानेंगे स्टाफ के साथ जो गेस्ट का इंटरेक्शन होता है वो किसमें ज्यादा होता है। नाइन्थ में हम डिस्कस करेंगे टाइम एफिशिएंसी और टेंथ लास्ट पॉइंट में हम डिस्कस करेंगे हाइजीन एंड फूड सेफ्टी। तो ये कुछ टेन पॉइंट्स हैं, इनको हमने एक एक करके आगे डिस्कस करना है। तो शुरू करते हैं फर्स्ट पॉइंट। फर्स्ट पॉइंट में प्राइसिंग है। तो प्राइसिंग अला कार्ट के अंदर pay for what you eat means जो आप खाएंगे उसी का बिल पे करेंगे, तो वहां पे प्राइसिंग वैसी है। और buffet के अंदर जो प्राइसिंग रहती है वो फिक्स्ड रहती है, मींस उसके अंदर आपको चाहे आप कुछ भी खा लीजिए, आपको जो डिस्प्ले में लगाया गया है वो कुछ भी खा लीजिए, उसका आपको एक फिक्स प्राइस पे करना पड़ेगा। फर्स्ट पॉइंट ये है। सेकंड पॉइंट में वैरायटी ऑफ डिशेज है। अब अला कार्ट के अंदर जो मेन्यू होता है जिससे आप ऑर्डर करते हो उसमें number of variety of dishes होती हैं, उसमें से आप चूज कर सकते हो। वहीं अगर buffet की बात करूं, buffet के अंदर भी डिस्प्ले बहुत ज्यादा होता है, नंबर ऑफ डिशेज बहुत ज्यादा होती हैं, बट वहां पे आपका चॉइस थोड़ी सी कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो सामने लगा हुआ है वही आपको खाना पड़ता है। ठीक है, तो सेकंड पॉइंट आपका वैरायटी ऑफ डिशेज है। थर्ड पॉइंट में है पोर्शन कंट्रोल। अब अला कार्ट के अंदर जो है पोर्शन फिक्स्ड होते हैं, मींस जो आपका, जैसे फॉर एग्जांपल आपने दाल मखनी ऑर्डर करी वन पोर्शन, तो आपको पोर्शन साइज पहले से ही फिक्स होगा, उसी के हिसाब से आपका खाना आपके टेबल तक आएगा। वहीं अगर मैं बात करूं buffet के अंदर, यहाँ पे आपके सामने डिस्प्ले में फूड लगा होता है, तो यहाँ पे डाइनर्स अपनी एपिटाइट के हिसाब से फूड आप डिसाइड कर सकते हो कितना आपने क्वांटिटी खानी है। फोर्थ पॉइंट में है स्टाइल ऑफ सर्विस। अब यहाँ जान लेते हैं कि अला कार्ट के अंदर टेबल सर्विस सर्व होती है, जिसके अंदर आपका चाहे वो अमेरिकन सर्विस है, चाहे वो सिल्वर सर्विस है, चाहे वो गॉर्दो सर्विस है, रशियन सर्विस है, इंग्लिश सर्विस है, कोई सी भी सर्विस है वो आपकी सर्व होगी। डिपेंड करता है आप किस रेस्टोरेंट के अंदर खा रहे हैं, चाहे वो आपका कॉफी शॉप है, चाहे वो स्पेशलिटी रेस्टोरेंट्स है, उसके हिसाब से आपका सर्विस स्टाइल रहेगा। बट buffet के अंदर क्या होता है, आपको कैजुअल सर्विस मिलती है, या कह सकते हैं आपको असिस्टेड सर्विस मिलती है, सेल्फ सर्विस मिलती है। यहाँ पे हम असिस्टेड सर्विस क्यों कह रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जो buffet के ऊपर जो डिशेस लगी होती हैं उसके बारे में गेस्ट को एक्सप्लेनेशन देना, गेस्ट को गाइड करना, वो भी कहीं ना कहीं F and B service personnels की ड्यूटी रहती है। तो हम उसको असिस्टेड सर्विस कहते हैं। सेल्फ सर्विस आज की डेट में थोड़ा सा वर्ड हम कम यूज करते हैं। फिफ्थ पॉइंट में प्रेजेंटेशन ऑफ फूड। अब यहाँ पे समझिए कि जो अलाकार्ट मेन्यू है, अलाकार्ट मेन्यू के अंदर जो है फूड की जो प्रेजेंटेशन है वो पोर्शंस के हिसाब से रहती है। तो जो प्लेटिंग होगी, जो पोर्शन बाउल्स के अंदर जो गार्निशिंग होगी, ड्रेसिंग होगी, सब कुछ जो आपका विजुअल अपील होगी वो थोड़ी सी ज्यादा होगी। वहीं अगर buffet की बात करूं तो buffet पे जो फूड की जो प्रेजेंटेशन है वो as compare to a la carte menu, a la carte food थोड़ी सी कम रहती है। सिक्स्थ पॉइंट में DiningExperience. यहाँ पे अलाकार्ट के केस के अंदर जो DiningExperience है वो थोड़ा सा फॉर्मल रहता है क्योंकि वहां पे आपको टेबल सर्विस मिल रही है। और वहीं अगर buffet की बात करूं, अगर आप buffet का ऑप्शन चूज करते हैं तो वहां पे आपको थोड़ी सी कैजुअल सर्विस मिलेगी, थोड़ा सा आपको असिस्टेड सर्विस मिलेगी, वो आपको सर्विसेज दी जाएंगी, but as compare to the table service थोड़ा सा वहां पे आपको कैजुअल रहेगा सर्विस स्टाइल। सेवंथ पॉइंट में हम कॉस्ट एफिशिएंसी की बात कर रहे हैं। यहाँ पे समझिए कि जो अलाकार्ट का ऑप्शन अगर आप चूज करते हैं तो उसमें आपको जो आप फूड ऑर्डर करोगे उसके हिसाब से आपकी कॉस्ट रहेगी। चाहे आप स्नैक्स ऑर्डर कर रहे हो तो उसकी वैरायटी अलग रहेगी, उसका रेट अलग रहेगा। मेन कोर्स में कोई हैवी मेन कोर्स यूज कर रहे हो तो उसका प्राइस अलग रहेगा। बट वहीं अगर buffet की बात करूं तो buffet ऑप्शन जो है वो हैवी डाइनर्स जो होते हैं, मीन जिनकी एपिटाइट बहुत स्ट्रांग होती है, जो बहुत ज्यादा हैवी खाना चाहते हैं, वो उनके लिए वो थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव रहता है। अदरवाइज जो है अगर आपने नॉर्मल मील करनी है तो उसके लिए आपको वो buffet का ऑप्शन थोड़ा सा ज्यादा कॉस्टली पड़ेगा क्योंकि वहां पे आपको बहुत सारे डिशेस का क्लब जो है वो प्राइस मिलेगा, तो उसके लिए आपको कहीं ना कहीं वो ऑप्शन गलत आपको साबित हो सकता है। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आया। एट्थ पॉइंट में स्टाफ की इंटरेक्शन। अब अलाकार्ट ऑप्शन के अंदर जो है आपको टेबल सर्विस दी जा रही है तो वहां पे स्टाफ का इंटरेक्शन आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा गेस्ट के साथ एज कंपेयर टू buffet. अब buffet के अंदर भी गेस्ट का इंटरेक्शन होता है बट वहां पे लिमिटेड होता है क्योंकि गेस्ट अपना खुद खाना डिसाइड करता है, जो डिस्प्ले में लगा है वो चूज करेगा। In case of serving breads या असिस्टेंस जो है थोड़ी बहुत प्रोवाइड करनी है buffet के केस में, वो आपके स्टीवर्ड्स प्रोवाइड करते हैं, बट मैक्सिमम जो इंटरेक्शन है वो टेबल सर्विस के अंदर या अलाकार्ट ऑप्शन के अंदर रहता है क्योंकि वहां पे आपको गेस्ट को टाइमली टाइमली फूड सर्विस करना है, रिप्लेनिश करना है, पूछना है। buffet के अंदर थोड़ा सा इतना ज्यादा ऑप्शन नहीं होता है इस चीज का। आई होप ये पॉइंट में समझ में आया। नाइन्थ पॉइंट में हम बात करेंगे टाइमिंग की एफिशिएंसी की। अब अलाकार्ट के अंदर ऑब्वियसली बात है फूड जो आप ऑर्डर करोगे उसकी प्रिपरेशन के अंदर टाइम लगेगा, हो सकता है 25 से 30 मिनट का टाइम हम लेके चलते हैं ऑन एवरेज, इतना आपका टाइम लग जाता है। बट वहीं अगर हम बात करें buffet के अंदर तो सब कुछ सामने डिस्प्ले के अंदर है फूड, तो गेस्ट को वहां से फूड पिक पिकअप ही करना है, वहां से अपनी प्लेट में डालना है। हाँ, केस ऑफ ब्रेड्स, जब गेस्ट को ब्रेड्स ऑर्डर करनी है, क्योंकि हम ब्रेड्स buffet के अंदर नहीं डालते हैं क्योंकि वो ठंडी हो जाती हैं, तो वो हम किचन से हम फ्रेश ऑर्डर करते हैं गेस्ट के लिए, तो उस केस में थोड़ा सा डिले हो सकता है। टेंथ पॉइंट में हम बात करेंगे फूड की हाइजीन और सेफ्टी की। अब ये समझिए कि अलाकार्ट के अंदर जो है खाना फ्रेश किचन से बन रहा है, जितना गेस्ट ने ऑर्डर किया उसी के हिसाब से, पोर्शंस के हिसाब से फूड बनेगा और वही फूड हॉट सर्व हो जाएगा। तो यहाँ पे हाइजीन और साथ साथ में सेफ्टी का, फूड की सेफ्टी का तो इतना हमें रिस्क नहीं रहता है। बट अगर हम buffet की बात करते हैं, buffet पे फूड की सेफ्टी और उसकी हाइजीन का रिस्क थोड़ा सा रहता है। कहने का मतलब क्या है, जब फूड शेफिंग डिशेस के अंदर रखा हुआ है, अगर उसको टाइमली हम रिप्लेनिश नहीं करते हैं, उसके अंदर जो नीचे शेफिंग डिशेस के अंदर जो फ्यूल लगता है उस फ्यूल को हम टाइमली चेंज नहीं करते हैं, फूड को हॉट नहीं रखते हैं, तो कहीं ना कहीं क्या है उसके अंदर फूड जो है वो डेंजर जोन के अंदर आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये आपको 10 पॉइंट्स आई होप क्लियर होंगे। स्टूडेंट्स, आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुंचे, ये नॉलेज उन तक भी जाए। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।